Transmission and distribution of electrical power के चैप्टर में आज हम बात करेंगे इस वीडियो के माध्यम से efficiency of transmission line with voltage regulation. इस वीडियो के अंतर्गत हम जानेंगे Transmission line की एफिशिएंसी, voltage regulation और high voltage transmission के एडवांटेज क्या-क्या होते हैं, इन सभी बिंदुओं के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। इस फिगर के माध्यम से मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि ये दो वायर हैं, इसमें एक सेंडिंग एंड है और दूसरा रिसीविंग एंड है। सेंडिंग एंड से हमारा ये जो सप्लाई वोल्टेज है वी एस, इसको हम सप्लाई वोल्टेज या सेंडिंग एंड वोल्टेज कह दें तो ये सब सप्लाई वोल्टेज है वी एस। इसके बाद ये रिसीविंग एंड पर जो हमारा वोल्टेज प्राप्त हो रहा है वो वी आर है। कुछ टीडीपी में आपको मिलेंगे नोटेशन वर्ड जिसमें कुछ शॉर्ट फॉर्म्स हैं रहेंगे जिनको हम उनके द्वारा दिखाएंगे। उसका फुल फॉर्म मैं आपको बता देना चाहता हूँ, क्योंकि ये सिर्फ इसी वीडियो में नहीं बल्कि टीडीपी के किसी भी वीडियो में आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल करेगा। जैसे वी एस, वी एस जो है वो है सप्लाई या sending voltage, V R receiving voltage, I current, R resistance, Z impedance, cos phi S जो है वो सप्लाई एंड का पावर फैक्टर है, कॉस फाई आर जो है वो रिसीविंग एंड का पावर फैक्टर है, P S supply power, P R receiving power और पी लॉस जो है वो है पावर लॉस। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इफिशियंसी की। जैसा कि हमको पता है कि नॉर्मल इफिशियंसी की किसी भी प्रकार के, चाहे वह मशीन हो, टीडीपी हो या कोई भी हो, अगर उसकी इफिशियंसी का फार्मूला पूछेंगे तो वो होता है आउटपुट बटे इनपुट। जी हाँ, उसका फार्मूला होता है आउटपुट बटे इनपुट। ठीक है, तो उसी तरीके से हमने इस फिगर में आपको दिखाया कि जो इनपुट पावर है या सेंडिंग पावर है और ये जो रिसीविंग पावर है, तो हमारा इफिशियंसी हो जाएगा power of receiving upon power of sending into hundred. तो ये इफिशियंसी का पावर है। अगर किसी क्वेश्चन में हमको केवल और केवल रिसीविंग एंड की इफिशियंसी निकालनी है तब क्या करेंगे, तब हमारा होगा P R upon P R plus P loss into hundred. इसी तरीके से अगर हमारा केवल सेंडिंग का हो तो P S minus P loss upon P S into hundred. अब इस वीडियो में आगे हम बढ़ते हैं तो हमें मिलता है voltage regulation. इसी तरीके से voltage regulation का जो फार्मूला होता है वो होता है V S minus V R upon V R into hundred. V S क्या है, अभी मैंने आपको बताया, ये वी एस जो है वो है सप्लाई वोल्टेज और वी आर क्या है, वो है रिसीविंग वोल्टेज। फिर voltage drop upon V R into hundred, ये दूसरा फार्मूला है। इस फार्मूले का हम आगे एडवांटेज में उपयोग करेंगे, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, इस बात का जरा ध्यान रखिएगा। Voltage drop upon receiving end का वोल्टेज इनटू हंड्रेड। अब जो अगला टॉपिक है वो है advantage of high voltage transmission. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, बहुत ही ज़्यादा कई जगहों पर ये पूछा जाता है। Advantage of high voltage transmission में हम यह जानेंगे कि high voltage transmission से हमारे क्या लाभ होते हैं। तो high voltage transmission में जो सबसे पहला लाभ होता है वो होता है लो करंट का। कैसे होता है, हम अगर यहाँ पर फार्मूला देखें तो हमारा फार्मूला होता है P is equals to V I cos phi. यहाँ से अगर हम करंट की वैल्यू निकालें वो हो जाता है P upon V cos phi. यहाँ से हम रिलेशन निकालें तो करंट और वोल्टेज का रिलेशन हमेशा रेसिप्रोकल निकल कर आता है। मतलब अगर हमारा वोल्टेज अधिकतम है तो हमारा करंट जो होगा वो मिनिमम होगा। इसीलिए हम high voltage का transmission करते हैं ताकि वोल्टेज हाई होगा तो हमारा जो करंट होगा वो क्या होगा, लो होगा। अब करंट के लो होने के कारण हमारा वोल्टेज ड्रॉप भी कम होगा। Voltage drop that means I Z. जब हमारा करंट कम होगा तो ओवरऑल जो हमारा वोल्टेज ड्रॉप होगा वो भी कम होगा। बेटर voltage रेगुलेशन। अब देखिए वोल्टेज रेगुलेशन बेटर इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर जो भी हमारा वोल्टेज रेगुलेशन होगा वो हमारा वोल्टेज ड्रॉप पर निर्भर करेगा। वोल्टेज ड्रॉप पर निर्भर करने के कारण, जैसा कि अभी हमने दिखाया कि करंट कम है तो वोल्टेज ड्रॉप कम है, वोल्टेज ड्रॉप कम है तो हमारा बेटर रेगुलेशन होगा। क्यों? क्योंकि voltage regulation is equals to I Z upon V R into hundred, जहाँ पर I Z हमारा वोल्ट ये वोल्टेज ड्रॉप है। Less power loss, low power loss क्यों होता है? देखिए हम जानते हैं कि जो भी पावर लॉस होता है वो आई स्क्वायर आर हो या स्किन इफेक्ट हो या कोरोना लॉस हो, वो हाँ कहीं ना कहीं करंट से रिलेट करता है। तो ये जब करंट से रिलेट कर रहा है तो अभी मैंने बताया कि करंट जो होता है वो हमेशा रेसिप्रोकल होता है वोल्टेज के। वोल्टेज अगर बढ़ेगा तो करंट कम होगा, करंट कम होने के कारण पावर लॉस कम होगा। चलिए अगला जो पॉइंट है वो है हाई Transmission एफिशिएंसी। भाई जब हमारा लॉस कम है तो हमारा जो वोल्टेज इफिशियंसी होगा, Transmission एफिशिएंसी होगा, वो अधिकतम होगा। अगला है सेविंग ऑफ मटेरियल्स। इसको इस रिलेशन के थ्रू हम अगर समझें तो हमारा रिलेशन बन रहा है वोल्टेज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है करंट के, करंट एरिया के और एरिया डायमीटर के। यहाँ पर देखा जाए वोल्टेज बढ़ रहा है तो डायमीटर कम हो रहा है, मतलब जो कंडक्टर है उसका हमारा डायमीटर कम है, कम होने के कारण हमारा कंडक्टर पतला लगेगा, पतले से पतला कंडक्टर यूज़ होगा, जिसके कारण हमारे अन्य सभी के सभी मटेरियल्स में खपत कम होगी। अगर डायामीटर कम होगा तो कंडक्टर की कॉस्ट कम होगी, कॉस्ट कम होने के कारण सपोर्ट की कॉस्ट कम होगी, इंसुलेटर का कॉस्ट कम होगा, ओवरऑल सारे कॉस्ट कम होंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आगे ही अन्य सभी वीडियो को मैं आसान तरीक़ों से बनाने की कोशिश करूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद।